चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के एक्सराइज वन पॉइंट वन का कुशन नंबर वन से ठीक है तो कुशन फॉस्ट कहता है कि हमें ऐसे पता लगाना है पार्ट फॉस्ट कोशन नंबर वन का वन थर्टी फाइफ एंड टू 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 बीच में तो हम क्या रहेंगे वह भी यूक्लिट डिविजन लेमा के जरिये से तो यूक्लिट डिविजन अलगोरिथिम बेसिकली क्या कहता है कोई नंबर हमार पास a which is equal to bq plus r and condition for r is r की condition क्या होगी r की condition होगी के r हमारा b से हमेशा छोटा रहेगा which is always smaller than b and but it may be equal to or greater than equal to 0 though this is the condition for r ठीक है तो यह वही चीज है जैसे हमारे पास कोई dividend number होता है ठीक है और जब उसको कोई diviser diviser 1,2,3,4 कुछ भी है और dividend जो की diviser उसको divide करेगा किसी question से लेकर तो हमें remainder मिल जाता है तो इसको अगर हम बनाएं तो dividend हमारा क्या होता है dividend हमें पता है dividend हमारा divisor into question plus remainder के बरावर होता है तो basically हमें पता है के 225 is greater than 135 ठीक है तो जो बड़ा होता है उसको हम a suppose करते हैं तो यहाँ पर a हमारा 225 हो जाएगा और b हमारा 135 हो जाएगा तो हम पता करते हैं अब using a equal to bq plus r तो हमारा a 225 हो गया equal to 135 अब हम इसको किसी as a number से यानि हमारा कोई quotient होगा ऐसा होना चाहिए के remainder या तो 0 हो जाए या उससे छोटा रहे या तो remainder 0 आना चाहिए उस number को quotient को लेके जैसे अगर हम 2 से multiply करते हैं 135 को तो यह 270 आ जाएगा जो की 220 से 5 से ज्यादा है तो इस वहले इसलिए हम क्या करेंगे जैसे 225 है which is dividing by 135 तो इसको हम इससे divide करेंगे तो हमें 90 मिलेगा तो यहाँ पर हमारा quotient क्या है 1 है और remainder कितना बचा हमारा 90 अब अगले condition के अंदर 190 और 135 में A और B को suppose कर जाएगा तो यहाँ पर 135 बड़ा है तो इस पहले वाले case में B की value जो थी वो अब next level पे A की जगे पर आजाएगा और जो हमारे remainder है वो हमारा B की जगे पर आजाएगा तो हम क्या करेंगे हम 135 को अगेन इस divisor से यानि 90 से divide करेंगे और देखेंगे कि कितने बार में यह आ जाएगा तो 190 को अगर हम 1 के लावा 2 से multiply करते हैं तो 180 आएगा ठीक है तो 180 बहुत जाद हो गया तो हम सीधे सीधे 180 कर देंगे तो हमारा remainder 45 बच रहा है तो यानि 1 से multiply किया जाए तो हमारा 45 बच रहा है ठीक है तो अगली condition के लिए वही सेम चीज रिपीट हुए आएगी तो 90 यहां रखा जाएगा 45 को टू से multiply करते हैं तो हमारा zero हो गया remainder तो जिस step पे हमारा remainder zero आजाए उसी step वाले B को हम यह जो हमारा B है यह हमारा SF कहलाएगा so therefore 45 is the SCF of 135 and 225 तो वही चीज है तो SCF निकालने के दूसर तरीका भी था simply हम SCF कैसे निकालते हैं SCF हम 135 का अलग L से हम निकालेंगे ठीक है इस तरीके से और इसी तरीके से हम 225 का निकालेंगे जैसे निकालते थे जैसे 5 2 10 5 3 15 और 23 यहां पर आगया और यहां पर आजाएगा हमारा 5 7 3 9 27 3 3 3 3 और इस तरीके से हम 5 का निकाल सकते हैं 5 4 20 यहां पर 2 आगया 4 5 और अगेन यह हमारा 3 से डिवाइड हो सकता है तो हम कर सकते हैं 15 3 45 और 3 5 15 और तो 135 जो है हमारा 3 2 3 2 3 2 5 के बराबर है तो अगर हम देखें हिस्टहार हमारा दोनों रह दोलों में 33 2 टाइमस है 5 जो वन से तो यहां पर ऐस से इह हमारा हो जाएगा जो हम चोटी क्लास में भी पता कर लिया करते थे चोटी क्लास में इस तरीके से से पता कर लिया थे करते थे 135 का LCM निकाला और यहां रग दिया 225 का अलग LCM निकाला फिर इसमें highest common factor देख लेते थे तो simply हमें पता चल जाता था के SF क्या है मगर हमें इसमें क्या करना है यह के लिए डिवीजन लेमा का इस्तमाल करना है यह के लिए डिवीजन अगर्दिम जिसके अंदर हमें इन दोरो नंबर के जो है निकालने है हमें SCF ठीक है तो इस तरीके से हम यह हमारा SCF आ गया 45 which is the SCF of 135 and 2225